इज्राइल हिज्बुल्ला वार अब आमने सामने की शिरू हो चुकी है इज्राइल की टैंक ब्रिगेड ने बॉर्डर क्रॉस कर दिया है वहीं अमेरिका ने भी ग्राउंड अटेक की खबरों की पुष्टी कर दी है सेटलाइट तस्वीरे भी सामने आ चुकी है हिज्बुल्ला पर इज्राइल का आखरी प्रहार हिज्बुल्ला के संपुर्ण बिनाश का अभियान हिज्बुल्ला के एक लड़ाके के खात्मे का उपरेशन लिबनान की जमीन पर आमने सामने का उद्ध हिज्बुल्ला के धर्ती पर इज्राइली टैंक ब्रिगेड का धाबा इज्बुल्ला की बची खुची ताकत को दफन करने के लिए इज्बुल्ला के लड़ाकों के तलाश शुरू कर दिये है इज्बुल्ला को सेना पती बिहिन करने के बाद इज्बुल्ला की सेना ने अपना आपरी मिशन में शुरू कर दिया है इज्बुल्ला के मार्कवा टैंक दक्षनी लेबदान में पोहुचना शुरू हो गये है Ground Operation के लिए रास्ता बनाने के लिए Heavy Artillery Firing इज्बुल्ला कर रही है Artillery Firing के अलावा इज्बुल्ला के अलावा इज्बुल्ँल्ला के दिया है दावा के दरहा है कि इज्राइल की मेतुला शहर से लगे दचनी लेवनान के इलाकों पर फॉस्पोरस बम से IDF में हमला किया है इज्राइली स्टेना का ये अभियान अभी दक्षिन लिवनान तकी सिमित है लेकिन इज्राइल ने बेरूद के दहिया शहर को भी खाली कराने का अलान बजा दिया है दहिया में हिद्बुल्ला के बड़े ठीकाने हैं यहाँ पर हिद्बुल्ला ने अंडर ग्राउंड ठीकाने बना रखे हैं दहिया के रिहाईशी इलाकों में हिद्बुल्ला के लड़ाके अभी विच्छिपे हुए हैं इज्राइली फोर्स बेरूद से लगे इस इलाके पर लगातार बमों की बारिश कर रही है ग्राउंड अटेक के लिए इज्राइली स्पेसल फोर्शेट ने दचनी लेपनान में पहले ही बेस तयार कर लिया था इज्राइल से लगी सीमा पर हिद्बुल्ला ने बारूदी सुरंगों का जाल बिचा रखा था जिसे इज्राइली कमांडों ने हटा दिया है ताबा के दा रहा है कि नस्रल्ला समेथ हिद्बुल्ला के दायातर बड़े नेताओं के मारे दाने के बाद से हिद्बुल्ला के ताकत करेक्वर्व खत्म हो गई है लिजर्शिप के खास्मे के बाद से हिद्बुल्ला के लड़ाके हताश और निराश बताय जा रहे हैं लेकिन इस पास से इंकार नहीं के रह सकता कि हिद्बुल्ला के लड़ाके किसी कमांडों से कम नहीं है ये लडाके वेल ट्रेंड हैं, जो अपनी सरजमी पर आमने सामनी की जंग में ज़ादा घातक सावित हो सकते हैं हिजबुल्ला के पास अभी भी एक लट से ज़ादा लडाकों की फौज है अत्यादोनिक हत्यारों से लैस हैं, मिसाइल, रॉकेट, आर्पीजी जैसे हत्यार अभी भी इनके हत्यारों के जखीरे में शामिल है ऐसे में इज्रायल के हवाई हमलों से बुरी तरह से घायल होने के बाबजूद हिजबुल्ला के लडाके अभी भी खतरनाक है चालिस साल से गुरिल्ला वार में माहिर है, ऐसे मैं ये कहना गलत नहीं होगा कि रक्षिल लेबनान के धर्ती पर सबसे खतरनाक जंग शुरू हो चुकी है जिसका अंजाम क्या होगा, सभी को पता है, लेकिन उकसान इज्रायल को भी कम नहीं होगा इज्रायल के प्राइम मिनिस्टर वेंजामे नेतनियाहू ने कल इरान की जुनता को संबोदित किया नेतनियाहू के इस कदम से अब इस बात की कयास शुरू हो चुके है किया अब इश्राइल इरान पर भी हमला करने वाला है किया हिज्वुल्ला के बाद नेतनियाहू के निश्वाने पर अब इरान है यज्वान दुने टाइप हुआ ह्जुआ делать यूट अब इरान स्ट्यूर्धर स्ट्यूर्य stal SCOTT इसरा इरान के खिलाप इरान को ही लड़ाने का है नितिन्याहु का प्लान खामेने के खिलाप इरान करेगा बुलंद आवाज इरान में इज्रायल का तख्ता पलट सिक्रिट मिशन इज्रायल के इस दाओ ने दुनिया को हैरान कर दिया है कहा जा रहा है कि मुसाद ने इरान में बड़ी घुसपैट कर ली है खामेने की नाग के नीचे मोसाद के लोगों ने अपने लोगों की टीम तयार कर ली है बस इजार का इशारे का इंतजार है बेंजामिन नितिन्याहु का इरान की जनता की नाम इस्तंबोधन मोसाद की ही प्लानिंग की एक कड़ी है I speak a lot about the leaders of Iran Yet at this pivotal moment I want to address you, the people of Iran make fiery speeches about defending Lebanon, defending Gaza Yet every day, that regime plunges our region deeper into darkness and deeper into war Israeli PM ने इरान की जनता को संबोधित किया इरानी सरकार के खिलाब बाते की इरानी सरकार को आतंग के धूरी बताया इरानी सरकार को बंधक बना कर रखने उनकी आयादी को कुचलने वाला बताया लेकिर बड़ा सवाल है क्या इर्जायल अपने मिशन में कामयाब हो पाएगा The tragedy unfolding in the holy land Benjamin Netanyahu के इस संबोधन में इरान पर हमले का इशारा चिपा है Israeli PM ने इविन में अपने संबोधन में इस बात के संके दे दिये थे कि हमां से शुरू हुई इस्याल की लड़ाई Hezbollah के खाथ में तक सिमित नहीं रहने वाली Israel ने दुनिया के सबसे बड़े मंच पर इरान को आतंकवादी देश करार दिया दुनिया के लिए श्राप करार दिया लेकिन सोंबार को Netanyahu ने अपने इरादे साप कर दिये और कहा कि उनका मिशन पूरा नहीं हुआ है अगला टार्गेट इरान है इसरान ने गाइदान में पहले हमास को मिट्टी में मिलाया फिर लेबदान में हिद्बुल्ला की कपर तोडी और अब इरान पर अटैक के संकेट देकर दुनिया को सकते में डाल दिया है इरान अभी तक इर्यायल पर हमले से बच्चता रहा है गाजा के लड़ाई शुरू होने के बाद से ही इरान का एक्शन सिर्वानी धमकी तकी सिमित रहा है अप्रेल में सिरिया में रनी दुतावास पर इराइली हमले के बाद बने महौल को छोड़ दे तो अभी तक इरान इराल पर किसी भी तरह की एक्षन से बचता ही रहा है सीरिया में हुए अपने कॉंसुलेट पर हमले के बाद 13 अप्रेल को इरान ने इराइल पर रोकेट, डोन और मिसायल की पॉच्छार कर दे थी 19 अप्रेल को इसराइल ने उसके नुकिलियर साइट के करीब हमला कर पलट बार भी किया लेकिन इरान ने कोई जवावी कारवाई नहीं की 31 जुलाई को तेहरान में इसराइल ने हमास चीप इसमाईल हानिया को मार गिराया हानिय आया जिस्टी के सुरक्षा निग्रानी में था इरान का स्पेसल गेश्ट था बाबजूल इसके इरान इज्राइल पर हमले से दूर रहा इज्राइल ने हिज्बुल्ला चीप हसन असरला को भी मार डाला उसके टॉप इडर्स को खत्म कर दिया इज्राइल ने सिरिया के शाशक असरत के भाई तक को मार दिया लेकिन इरान अभी तक डारेक्ट बार से दूर है लेकिन बड़ा सवाल है कि अगर इज्राइल ने हिए इरान पर हमला कर दिया तो उसके पास बचने का फिर कोई विकल्प नहीं होगा इस्राइल पर प्रतिकिया देने में देरी का मतलब ये नहीं है कि इरान युद से ड़ता है इरान और इरान के लोग युद नहीं चाहते हैं बलकि हम चेत्र में इस तेरता को मजबूत करने के लिए प्रयास करते हैं इरान की राश्टी सुरक्षा से खिलवार और इरान के राश्टी हितों और राश्टी सुरक्षा को निशाना बनाने की स्थित में हम कभी भी निश्क्री नहीं रहे हैं और नहीं निश्क्री रहेंगे इरान के मिलिटरी पावर किसी में तरह से इज्याय से कम नहीं है Ground Force में इरान 20 है तो यह Air Force में इज्राइल लेकिन नेवी की ताकत में इरान इज्राइल से बहुत आगे है Missile, Drone और Attack में इरान इज्राइल पर भारी है लेकिन इज्राइल के पास यह Defense System का सुरुक्षा घेडा है और सबसे बढ़कर अमेरिका का साथ है इज्राइल पर हमले से बचने की पीछे इरान का सबसे बड़ा डर अमेरिका ही है इरान के इस जर की वज़ा है उसका निकुलियर प्लाइन Defense Expert इसे लेकर इरान को सचेत भी करते रहे है इरान को डर है कि अगर जंग शुरू होती है तो अमेरिके और इज्राइली फोर्स उसके निकुलियर पावर पनने की सपने को तवाह कर देंगे लेकिन जिस तरह से इज्राइल ने इरान के साथ दो मॉर्चे पर एक साथ माइन गेम शुरू किया है त्यानी सरकार के लिए खत्रे की घंटे बजा दी है पहले तैरान में इसमाइल हानिया की हत्या और अब हिज्बुला चीफ नस्रल्ला की हत्या इन घटनाओं को लेकर इरान इंतजाम की आग में चुल रहा है हालांकि अभी तक उसने चुपी साथ रखी है लेकिन दुनिया की नजरे इरान की ओर ही घड़ी हुई है इसे में सवाल ये है कि इस्राइल से इरान कब और कैसे बदला लेगा इस्राइली एर स्ट्राइक से लिबनान धगत रहा है यमन में हूती विद्रोयों के चिकाने तबाप हु रहे है गाजा में भी इस्राइल का आक्शन जा रही है और इन सब की बीच इस्राइल की प्रधान मंतरी बेंजमिन नेतिन्याहू का एलान कि वो अपने दुश्मनों को नहीं छोड़ेंगे हम साथ मोर्चो पर युध लड़ रहे हैं हमने गाजा में हमास को कुछल दिया हमने उसकी अदिकाँच कमांड चेंड को खत्म कर दिया हमने हिजबрах को टाकत के साथ कुछला हमने नसरला को खत्म कर दिया और हम ये वस्तित रूप से उसके शीर्श कमांड को भी खत्म कर रहे हैं। इसराइल अपने दुश्मनों का पीछब करेगा और उन्हें खत्म करेगा। नेत्यनाहू ने एलान किया कि हजबुलाज चीफ असन नसरला की मौत मिडल इस्ट में शक्ती संतूलन को बदलने वाला सावित होगा। मतलब साफ है मिडल इस्ट में इसराइल बारूदी कोराम मचाने को तैयार है और यही डर इरान को लगा तार सता रहा है। इरान ने भी बीते शुक्रबार कर बेरूद हमले में नसरला के साथ आई आर जीसी के जबुटी कमांडर अबास निल्फ और उशान की मौत का बदला लेने का आप एलान किया है। इरान के विदेश मंत्री अबास अरागची ने एक बयान में कहा। इस्लामिक रेविलुशनरी गाड कॉप्स के डिप्टी कमांडर अबास निल्फ और उशान की मौत अनुतरित नहीं रहेगी। अक्रामत जयूनी शासन का ये भयानक अपराद अनुतरित नहीं रहेगा। पीदेश शुकरवार को इसराइली सीना ने लिबनान की राजधानी बेरूत में हेजबुला के एड़कॉर्टर पर असी टक विस्पोटक से हमला किया था। इससे इतना भीशन विस्पोट हुआ कि छें इमारते द्वस्त हो गई। इस वक्त नस्रला अपनी बेटी के साथ यहां पर मौझूद था। उसके साथ कई सीनियर अफसर भी थे। जिनमें इरानी कमांडर निल्फोरोशान भी थे। निल्फोरोशान आयार जीसी के ओपरेशन्स कमांडरों को देख रहे हैं। यह कमांड सीधे तौर पर सैनिय और सुरक्षा अभ्यानों में शामिल है। इसमें विशेश रूप से सीरिया में सैनिय गतिविद्या शामिल है। अपने एहम कमांडर की मौत के बाद से ही इरान इंतकाम के आँग से जल रहा है। रविवार को इरान के रन्नितिक मामलों के उपाध्यक्ष जवाद जरीफ ने इसराइल को धम कि दी और कहा। उचित समय पर और इरान की पसंद की जगा पर इसकी प्रतिक्रिया होगी और इसके निड़ने नशित रूप से नितरत्वस्तर पर किये जाएंगे। यहां तक कि इरान के गारजन काउंसल के सचिव अहमत जनती ने भी एलान किया कि इजराइल को सुर्दार जवाब मिलेका। दरसल तहरान में हमास चीफ इसमाईल हानिया की मौत के बाद से ही इरान इसराइल को अंजाम भुकतले की चेताब़ी दी ती। लेकिन एक के बाद एक, IRGC कमांडरू की मौत के बाद भी इरान अब तक इसराइल पर सीधे हमला टेने की हम्मत नहीं चुटा पाया है। अब इसराइल से बाद ले सकता है क्योंकि एरान में इसराइल से बाद लेने के मांग अब तेज हो गई है और रूस भी उसके साथ खड़ा दिख रहा है। इस्राइल के जो हाथ हैं वो वस्तविक रूप से एरान में किसी भी कोने तक पहुंश सकते हैं, चाहे वो उसकी रालधानी हो, चाहे वो इरान का कोई कोना हो, और जायर है कि इस्राइल के प्रथान मंतरी बेज्यमिन नेतन्याओ ने एरान के डूकलीर प्रोग्राम के ओपर विशेश रूप से उसे चेताविश दी कि इसराइल इरान को नुक्लियर वेपन्स रिक्वाइर करने नहीं देगा. और यदि इरान ने इसराइल के विरुद्ध कुसी तरीके की बड़ी हिमाकत की, कोई बड़ा हमला किया, तो इसराइल के दौरा इरान के नुक्लियर इस्टालिशन्स को भी टारगेट किया जा सकता है. इसराइल से इरान अब बड़ा जरूर लेगा, मगर कब ये किसी को पता नहीं. इन सब के बीच अब नए जवलपन सामने आ रहे हैं, जिससे लग रहा है कि जंग के आग और भड़कने वाली है. पाना तो ये भी जा रहा है कि पुतिन के दूद की मौजूद्गी में इरान में इसराइल से बड़ा लेने का प्लान बने का. दरसल पुतिन अपने रूसी प्रधानमंत्री मिखाइल मिशूस्टन को इरान भीच रहे हैं, रूसी पीम मिखाइल सोगवार को इरान में रहेंगे और वहां के राष्टपती मसूद पजशिक्यान से मुलाकात करेंगे. माना जा रहा है कि मिखाइल पुतन का संदेश लेकर इरान जा रहे हैं, महीं पर इसराइल से बड़ा लेने का इरान फ्लान भी बनाएगा. इसराइल हेजबुलाल लिबनान जंग में इरान अभी बैटफुट पर नज़रा रहा है. इसराइल का अगला कदम क्या होगा ये कोई नहीं जानता, मगर इरान की सुप्रीम लीडर को दर्स अता रहा है. और शायद यही बज़े है कि जैसे ही हेजबुला जीब नसरला की मौत की खबर सामने आए, सुप्रीम लीडर सेफ जगे चले गए. लेकिन इसराइल और इसराइल की बीच अगर सीधी जंग होती है तो इसका मतलब होगा कि रूस और अमारे का फिर आमने सामने होंगे और मिडलीस्ट दुआ दुआ होगा. ऐसे में इराम का इसराइल से बदला लेने का प्लान क्या होगा, जाने वाला वक्त नी बताएगा. न्यूस टूनाइट में बात इसराइल के उस घातक प्लैन की, जिसमें फज गया नसरला और मारा गया. हिजबुला चीफ नसरला की मौत को लेका चार थियोरी सामने आई हैं, जिसे बता चलता है कि इसराइल किस तरह से अपने दुश्मन को ठिकाने लगाता है. एक हमला गया. दूसरा हमला. तीसरा हमला. मारा गया नसरला. हिजबुला की आका नसरला को इसराइली फौच में कैसे ठिकाने लगाया, किस तरह से बम और बारूत की बारिश करके नसरला की कबरखोती, ये दुनिया जान चुकी है. लेकिन अपने दुश्मन नमबर एक नसरला को मारने के लिए, इसराइल ने कितना घातक चक्रिफियो रचा, ये जानेंगे, तो आप दंग रह जाएंगे. क्योंकि दुनिया के मोचे पर नसरला को नस्तानावूत करने वाली चार्थ तोड़ी सामने आ रही है. नसरला की मौत पर जो इरान बदला लेने की धंक्या इसराइल को दे रहा है. उसी इरान को महरा बना कर इसराइल ने हिजबुल्ला की आगा को ठुकाने लगा दिया. साओधी अरब के मीडिया हाउस अलहदत ने भी दावा किया. ये कुछ महीने पहले इरान से आएक शुक्स ने हिजबुल्ला चीफ से मुलाकात की थी. दोनों ने हाथ मिलाया और इसी दौरान लिक्विट की शुकल में नेने.